Exercise 1B question number 13। तो 13 में क्या है, arrange the following numbers in ascending order. In numbers को असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है, माने असेंडिंग मीन्स छोटे से बड़े क्रम में लिखना है। तो जब छोटे से बड़े क्रम में लिखना है तो ये कितने नंबर्स हैं, 1 2 3 4 5, 5 नंबर्स हैं। तो इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, छोटे से बड़े क्रम में लिखना है तो सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, फिर बाकी जो बचेंगे उनमें छोटा नंबर कौन रहेगा उसको राइट कर लेंगे, फिर जो बाकी बचेंगे उनमें छोटा नंबर कौन होगा उसको राइट कर लेंगे, बाकी जो बचेंगे उनमें छोटा नंबर कौन होगा उसको राइट करेंगे, लास्ट में सबसे लास्ट में जो नंबर बचेगा उसको राइट कर लेंगे। तो ये असेंडिंग ऑर्डर में हो जाएगा। तो असेंडिंग ऑर्डर में तो जब कई नंबर्स हैं तो इनको हम देखने के लिए कि कौन सा छोटा नंबर है ये हमें चेक करना है। तो चेक करने के लिए पहले इनमें नंबर ऑफ डिजिट्स राइट कर लें। तो देखिए 1 2 3 4 5 6, 6 डिजिट वाला नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 डिजिट वाले नंबर है, और ये 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिजिट वाला नंबर है, और ये 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 डिजिट वाला नंबर है, और ये 1 2 3 4 5 6 7, 7 डिजिट वाला नंबर है। तो ये नंबर आपने राइट कर लिया। तो इसमें देखा कि जो नंबर्स लिखे हुए हैं तो इसमें 6 डिजिट वाले भी नंबर हैं, 7 डिजिट वाले भी नंबर हैं और 8 डिजिट वाला भी नंबर है। तो इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा, जो सबसे कम डिजिट वाला नंबर होगा। तो सबसे कम डिजिट वाला नंबर केवल एक नंबर आया है, वो कौन सा आया है, 6 डिजिट वाला नंबर आया है। तो इस नंबर को पहले हम राइट करेंगे तो in ascending order, in ascending order, ascending order में राइट करने के लिए तो जो सबसे कम डिजिट वाला नंबर केवल एक आया है, तो एक आया है तो वो कौन सा है, 6 डिजिट वाला नंबर है। तो इसको हम राइट कर लेंगे सबसे पहले कि ये सबसे छोटा नंबर होगा 700087, राइट कर लिया, स्मॉलर का साइन लगा दिया, ये नंबर आपका हो गया, कंप्लीट हो गया। अब देखिए जो 7 डिजिट वाले 3 नंबर्स हैं और 1 नंबर 8 डिजिट वाला है, तो इनमें 7 डिजिट वाले नंबर कम डिजिट वाले नंबर है, इसलिए 7 डिजिट वाले नंबर छोटे होंगे, लेकिन 7 डिजिट वाले 3 नंबर्स हैं। तो जब 3 नंबर्स हैं तो इसको हम कंपेयर कर लें कि इनमें कौन सा छोटा है, इन तीनों जो छोटे नंबर हैं इनमें कौन सबसे छोटा नंबर है ये हमें कंपेयर करना है। तो फर्स्ट डिजिट को कंपेयर कर लें, ये 8 है, और 7 डिजिट वाला दूसरा इसमें भी 8 है। तो 7 डिजिट वाले कौन कौन से हैं, ये है, ये है और ये है। तो इनमें देखा तो जो फर्स्ट डिजिट है 8 8 और इसमें भी 8 है, तो ये तो इक्वल है डिजिट्स है। तो जब इक्वल इक्वल नंबर है, तो इसका मतलब हुआ कि ये तीनों तो इक्वल हो गए फर्स्ट डिजिट पर। अब सेकंड डिजिट को कंपेयर करेंगे तो इसमें जीरो है, इसमें भी जीरो है और इसमें भी जीरो है, तो ये भी सेम है। थर्ड डिजिट को कंपेयर करेंगे, इसमें वन है, इसमें भी वन है और इसमें भी वन है, तो थर्ड डिजिट भी इक्वल है। अब फोर्थ डिजिट को कंपेयर करेंगे, इसमें फोर है और इसमें फाइव है और इसमें फोर है। तो यहां पर देखें कि जो फोर और इसमें फाइव है फोर्थ डिजिट और इसमें फोर है, तो ये तीनों में अलग अलग हो गया। दो में फोर फोर है और एक में फाइव है, तो जो फाइव वाला होगा वो इन दोनों से बड़ा होगा, इन दोनों से बड़ा नंबर होगा, तो ये तो बड़ा नंबर होगा, इसको हम लेफ्ट कर देते हैं इसे। अब इन दोनों में जो छोटे नंबर्स हैं दोनों में फोर्थ डिजिट इक्वल है, इसका मतलब यहां तक कंपेयर करने पर ये दोनों इक्वल आ रहे हैं और ये छोटे नंबर हैं। और इनमें देखें इन दोनों में कौन सा छोटा है, इसमें और इस वाले में कौन सा छोटा है। तो अब फिफ्थ डिजिट को इनके दोनों कंपेयर करते हैं, तो इसमें देखिए टू है और इसमें कितना थ्री है। तो जो फिफ्थ डिजिट आपकी आ गई ये, इन दोनों में देखें तो टू छोटा है, थ्री बड़ा है, इसका मतलब हुआ कि ये नंबर छोटा है, तो इसको हम राइट करेंगे। कौन सा राइट करेंगे, ये, तो eight zero one four two five seven. और इसके बाद में क्योंकि ये दोनों छोटे नंबर्स थे, इनमें ये नंबर उससे छोटा हो गया इससे, तो इसके बाद क्या राइट करेंगे, इसको राइट करेंगे क्योंकि ये छोटा नंबर होगा। तो eight zero one four three zero six ये राइट कर लिया, तो ये भी नंबर हो गया। अब सेवन डिजिट वाला जो ये नंबर आया था इन दोनों से बड़ा नंबर था, अब एट नंबर से ये छोटा होगा, एट डिजिट वाले नंबर से, तो इसका मतलब इसको राइट कर लेंगे eight zero one five zero three two. अब लास्ट में हमारा जो नंबर बच रहा है कौन सा बच रहा है, ये एट डिजिट वाला नंबर बच रहा है, तो इसको राइट करेंगे तो one zero zero one two four five eight. ये असेंडिंग ऑर्डर में आपने राइट कर लिया, इट इज द आंसर. अब क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें one two three four five six, six numbers दिए हुए हैं, इनको असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है, छोटे से बड़े क्रम में। तो पहले digits, number of digits count कर लें, कितने कितने डिजिट्स वाला कौन नंबर है, one two three four five six seven, seven digit का नंबर है। One two three four five six, six digit का नंबर है। One two three four five six, six digit का नंबर है।
One two three four five six seven, seven digit का नंबर है। ये one two three four five six, six digit का नंबर है। ये one two three four five six seven, seven digit का नंबर है। इनमें देखें तो थ्री नंबर्स ऐसे हैं जो सिक्स डिजिट वाले नंबर हैं और थ्री नंबर्स ऐसे हैं जो सेवन डिजिट वाले नंबर है। तो जो कम डिजिट वाले होंगे नंबर्स वो छोटे होते हैं। तो इसका मतलब कौन कौन सा छोटा नंबर होगा? सिक्स डिजिट वाला ये नंबर है, ये नंबर है और ये नंबर है। लेकिन इन तीनों नंबर में कौन छोटा होगा तो उसको हमें कंपेयर करना पड़ेगा। तो उसको कंपेयर करते हैं। तो सिक्स डिजिट वाले जो कि ये तीनों छोटे होंगे नंबर, लेकिन इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? सिक्स डिजिट वाले, इनको कंपेयर करेंगे। तो फर्स्ट डिजिट को देखते हैं तो ये फर्स्ट डिजिट इसमें एट है और इसमें नाइन है और इसमें एट है। तो देखिए ये डिफरेंट हो गई। ये दोनों तो आपके डिजिट एट एट आ रहा है, इसमें नाइन आ रहा है। तो इसका मतलब ये जो नाइन आ रहा है फर्स्ट डिजिट में, इसमें नाइन आ रहा है जो सिक्स डिजिट वाले को कंपेयर कर रहे हैं, और इनमें एट एट आ रहा है। तो एट एट इसमें कम आ रहा है, तो इसका मतलब ये दोनों नंबर छोटे होंगे, ये दोनों नंबर छोटे होंगे और ये नंबर आपका बड़ा हो जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा सिक्स डिजिट वाले नंबर में। तो जब बड़ा हो जाएगा तो ये जो छोटे नंबर्स हैं दोनों ये, अब इनको हम कंपेयर करेंगे, किसको किसको, इसको और इस वाले को कंपेयर करेंगे कि इनमें छोटा कौन सा है। तो देखिए सेकंड, इसमें सेकंड डिजिट को कंपेयर करते हैं, इसमें नाइन है, इसमें भी नाइन है, इसमें इक्वल है, इक्वल डिजिट है। अब इसमें थ्री है थर्ड डिजिट, और इसमें भी थ्री है, ये भी इक्वल है। फिर इसमें फोर्थ डिजिट टू है और इसमें फोर है। ये डिफरेंट हो गई, ये आपकी डिफरेंट हो गई, ये और ये। तो इनमें छोटा कौन सा है? टू छोटा है। इसका मतलब ये नंबर आपका छोटा होगा, ये नंबर आपका क्या होगा? छोटा होगा। तो इसका मतलब ये फर्स्ट सबसे छोटा नंबर जाएगा। इसके बाद इन दोनों में ये दोनों छोटे नंबर बचे थे तो इनमें इसके बाद ये आ जाएगा आपका, क्योंकि इससे बड़ा आपका ये रहेगा। और फिर ये तीनों नंबर जब छोटे थे तो ये दोनों नंबर आ गए, तो इसके बाद में थर्ड नंबर पर ये आ जाएगा। तो सबसे पहले इस नंबर को राइट करते हैं। तो इन असेंडिंग ऑर्डर देखिए कौन सा नंबर हो जाएगा, सबसे छोटा नंबर कौन सा आ गया, ये वाला आ गया। तो इसको राइट कर लिया eight nine three two four five, स्मॉलर का साइन लगा दें। इसके बाद नंबर कौन सा है आपका, ये आ गया, इसको राइट कर लेंगे, क्योंकि ये जो बचे इसमें और इसमें, इन दोनों में ये वाला नंबर आपका छोटा है।
तो इसको राइट करेंगे eight nine three four two five, ये दोनों हो गए। अब सिक्स डिजिट वाला जो अदर नंबर बचा है, एक नंबर ये बचा है, तो ये छोटा होगा उन सेवन डिजिट वाले नंबर से, तो इसको राइट कर लेंगे। इसको राइट कर लिया तो nine eight zero one three four. अब देखिए सेवन डिजिट वाले भी थ्री नंबर्स हैं। सेवन डिजिट वाले कितने नंबर्स हैं? थ्री नंबर्स हैं। एक आपका ये है, एक ये है और एक नंबर ये है। इसमें कंपेयर करें कि इन सब, इन तीनों सेवन डिजिट वाले नंबर में कौन सबसे छोटा नंबर होगा। तो देखिए फर्स्ट डिजिट को कंपेयर करते हैं तो इसकी वन है, इसमें भी वन है और इसमें भी वन है, ये तो इक्वल हो गई। अब सेकंड डिजिट को कंपेयर करेंगे, इसमें जीरो है, इसमें जीरो है और इसमें भी जीरो है, ये भी इक्वल डिजिट्स हो गई। थर्ड डिजिट को कंपेयर करेंगे, इसमें टू है और इसमें टू है और इसमें भी टू है, थर्ड डिजिट भी इक्वल है। अब फोर्थ डिजिट को कंपेयर करेंगे, इसमें जीरो है, इसमें वन है और इसमें जीरो है। तो यहां पर देखें तो ये जो फोर्थ डिजिट है ये अलग अलग हो गए। तो इसमें देखें जीरो जीरो, इन दो में जीरो है और एक में एक है फोर्थ डिजिट। तो मतलब जो वन है तो वन वाली जो वन है जिसमें फोर्थ डिजिट वो बड़ी होगी, जीरो वाली छोटी होंगी। तो जीरो वाली छोटी वाली दो है हमारी, ये वाली और ये वाली, ये दोनों छोटी है। तो जब ये दोनों छोटी हैं तो इन दोनों को कंपेयर करेंगे कि इन दोनों में कौन छोटी है। तो इन दोनों में छोटी कौन है, तो इसके बाद देखो कंपेयर करेंगे, क्योंकि फोर्थ डिजिट इसमें जीरो जीरो आ गई। अब फिफ्थ डिजिट को कंपेयर करें तो इसमें थ्री है, इसमें कितना है, टू है, ये भी डिफरेंट हो गई, डिफरेंट हो गई ना, इसमें छोटी है। तो इसका मतलब ये नंबर आपका राइट किया जाएगा, ये छोटा है तो ten twenty twenty one six इतना आ गया। अब इसके बाद में इन दोनों में कंपेयर हो रहा था कौन छोटी है, तो अब इसके बाद में ये राइट कर देंगे, क्योंकि ये छोटी है, इसको राइट कर दें ten twenty three zero four. और लास्ट में आपका नंबर जो बच गया, कौन सा बचा, ये बचा, इसको राइट करेंगे one zero two one four zero three. तो इस तरह से असेंडिंग ऑर्डर में आपने राइट कर दिया। It is the answer.